भारतीय नरक। एक आदमी की मौत हो गई और उसे अपने कर्मों के कारण नरक की प्राप्ति हुई। उसने वहाँ जाकर देखा कि हर देश के लिए अलग अलग नरक है। वह अमेरिकन नरक में गया और पूछा कि यहाँ आत्माओं को किस तरह की पीड़ा दी जाती है। उसे बताया गया, पहले तो वे आपको बिजली की कुर्सी पर एक घंटा बैठाकर करंट लगाते हैं। फिर आपको तीखे कीलों वाले बिस्तर पर नंगे बदन घंटे भर सुलाते हैं। फिर अमेरिकन राक्षस आता है जो दिन भर आपको चाबुक से कोड़े लगाता है। उस आदमी को यह सारा सिलसिला पसंद नहीं आया और वह आगे बढ़ गया। फिर उसने आगे जाकर जर्मनी, जापानी, ऑस्ट्रेलियाई इत्यादि तमाम देशों के नरक देख डाले। सभी में जैसी सज़ा अमेरिकन नरक में दी जाती थी, लगभग उसी किस्म की सज़ा में आने वाली सभी आत्माओं को दी जाती थी। हाँ, धरती पर किए पापों की गंभीरता के आधार पर समय में कुछ कमी वैसी ज़रूर हो जाती थी। हम्म। घूमते घूमते वह आखिर में भारतीय नरक में पहुँचा। वहाँ उसने देखा कि नरक के प्रवेश के लिए आत्माओं की हज़ारों मील लंबी लाइन लगी है। आश्चर्यचकित होता हुआ उसने पूछा कि यहाँ किस किस्म की सज़ा आत्माओं को दी जाती है जिसके कारण इतनी लंबी लाइन लगी हुई है? तो उसे बताया गया कि पहले तो वे आपको बिजली की कुर्सी पर एक घंटा बैठाकर करंट लगाते हैं, फिर आपको तीखे कीलों वाले बिस्तर पर नंगे बदन घंटे पर सुलाते हैं, फिर भारतीय राक्षस आता है जो दिन भर आपको चाबुक के कोड़े लगाता है। उसे और ज़्यादा आश्चर्य हुआ। उसने फिर पूछा, पर ऐसी सज़ा तो अमेरिकन और तमाम अन्य देशों के नरकों में भी है, वहाँ तो अंदर जाने वालों की ऐसी भीड़ नहीं दिखी। किसी ने उसकी जिज्ञासा शांत की, चूँकि यहाँ भीड़ के कारण बदहाली है और मेंटेनेंस बहुत घटिया है, बिजली आती नहीं है, अतः बिजली की कुर्सी काम नहीं करती, बिस्तर से कीलों को लोग चोरी कर ले जा चुके हैं और कोड़े लगाने वाले भारतीय राक्षस भारतीय शासकीय सेवा में रह चुके हैं, जो आते तो हैं परंतु रजिस्टर में अपनी उपस्थिति दर्ज कराकर कैंटीन चले जाते हैं। हो गई।